सुप्रभात बच्चों, कैसे हैं आप सब? तो आज हिंदी की कक्षा में पढ़ने के लिए आप तैयार हैं? तो चलिए निकालिए अपनी हिंदी की पाठ्य पुस्तक उन्नति और खोलिए उसका पाठ चौदह, जिसका नाम है पेड़ पौधे। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं बच्चों? तो चलिए लिखते हैं आज की date twenty one twenty one class work. तो चलिए आज का हम ये पाठ पढ़ना शुरू करते हैं, ठीक है? आइए मेरे साथ साथ पढ़िए। सूरज सूरज गर्मी की छुट्टियों में अपने दादाजी के घर गया। हाँ बच्चों, जैसे आप सब भी जाते हैं ना हॉलीडेज में अपने दादा दादी के या नाना नानी के घर, इसी तरह से सूरज भी गर्मी की छुट्टियों में अपने दादाजी के घर गया। दादाजी का घर एक पहाड़ी गांव में था। सूरज को वह जगह बहुत अच्छी लगी। चारों तरफ पहाड़, पेड़ पौधे, नीला साफ आसमान, बहती नदी और चहकते पक्षी, सांप की तरह लहराती गोल गोल घूमती हुई सड़कें। देखिए ये सूरज के गांव का दृश्य है, आप भी अच्छे से देख लीजिए। ऐसा था सूरज का गांव। तो सूरज के गांव को, सूरज को वह जगह बहुत अच्छी लगी। चारों तरफ क्या था बच्चों? पहाड़, पेड़ पौधे, नीला साफ आसमान, बहती हुई नदी और चहकते हुए पक्षी और सांप की तरह घूमती हुई गोल गोल सड़कें। ओके, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। सुबह दादाजी सैर को गए तो सूरज को भी अपने साथ ले गए। पहाड़ों के बीच से उगता लाल सूरज कितना प्यारा लग रहा था। पेड़ों पर पक्षी शोर मचा रहे थे। हवा ठंडी ठंडी और मज़ेदार थी। दादाजी, यहाँ इतने सारे पेड़ पौधे और हरियाली है, शहर में एक दो पेड़ भी कहीं कहीं ही दिखाई देते हैं, ऐसा क्यों? सूरज ने पूछा। हाँ बच्चों, गांव में बहुत सारे पेड़ पौधे होते हैं और वहाँ पर पॉल्यूशन भी नहीं होता है। तो सूरज ने भी अपने दादाजी से यही पूछा, दादाजी यहाँ पर इतने सारे पेड़ पौधे हैं, इतनी हरियाली है, शहर में तो नहीं है, ऐसा क्यों है? तो दादाजी ने क्या कहा? दादाजी बोले, बेटा भगवान ने तो सभी जगह पेड़ पौधे लगाए थे, पर इंसानों ने अपने मतलब के लिए इन्हें काटना शुरू कर दिया।
इनके कितने लाभ हैं। ये हमें छाया, फल, फूल और लकड़ी देते हैं। लकड़ी से बहुत से सामान बनाए जाते हैं। यह जलाने के भी काम आती है। हरे भरे पेड़ और फूल अच्छे लगते हैं। ये मन को शांति देते हैं। हाँ दादाजी, ये कितने अच्छे लगते हैं। इनके और क्या लाभ हैं? सूरज ने पूछा। तो क्या हुआ? दादाजी ने उसको क्या समझाया कि भगवान जी ने तो बहुत सारे पेड़ पौधे लगाए थे, लेकिन जो इंसान है वो अपने मतलब के लिए पेड़ों को काटता रहता है। लेकिन पेड़ तो हमें छाया देते हैं, फल फूल देते हैं, लकड़ी देते हैं, लकड़ी से बहुत सारा सामान बनता है। आपके घर का जो सारा फर्नीचर होता है ना, वो लकड़ी से ही बनता है, ठीक है? तो दादाजी उसने क्या कहा? हाँ दादाजी, ये कितने अच्छे लगते हैं, इनके और क्या लाभ है? तो सूरज पूछता है, पेड़ पौधों से हमें और क्या लाभ है? तो दादाजी उसको बताते हैं कि पेड़ पौधों से और क्या लाभ होता है। दादाजी ने बताया, पेड़ पौधे हवा में मिली गंदगी को साफ करते हैं, हमें ऑक्सीजन देते हैं, जो कि हमारे ज़िंदा रहने के लिए ज़रूरी है। बिल्कुल सही, दादाजी ने यही बताया, हमारी जो जो गंदगी होती है, हवा में जो गंदगी होती है, उसको पेड़ पौधे साफ करते हैं और हमें ऑक्सीजन देते हैं, जिससे जो हमें ज़िंदा रहने के लिए बहुत ज़रूरी है। समझ में आया? चलिए, दादाजी ये पेड़ तो हमारा बहुत भला करते हैं, सूरज ने कहा। हाँ बेटा, इसीलिए तो पीपल, बरगद जैसे बड़े पत्तों वाले पेड़ों को काटने के लिए मना किया जाता है, उन्हें देवता सामान माना जाता है। आपने देखा होगा पीपल के पेड़ की और बरगद के पेड़ की तो लोग पूजा करते हैं, इसीलिए करते हैं क्योंकि पेड़ बहुत काम की चीज़ होते हैं और वो बहुत बड़े बड़े होते हैं, ठीक है, इसलिए वो उनको भगवान की तरह भी पूजा जाता है क्योंकि वो हमारी मदद करते हैं। हम जी, सूरज ने समझते हुए अपना सिर हिलाया। जब आपको भी कोई बात समझ में आती है तो आप अपना सिर हिलाते हैं ना, यस मैम यस मैम करके। मगर फिर शहरों में पेड़ पौधे कम क्यों हो गए? तो फिर सूरज ने पूछा अपने दादाजी से, दादाजी अगर ऐसी बात है, ये इतना फायदा करते हैं तो शहरों में पेड़ पौधे क्यों नहीं है? तो फिर दादाजी फिर उसको बताते हैं, क्या बताते हैं? इंसान की बेवकूफ़ी और लालच के कारण, दादाजी ने बताया, कारखाने, दुकानें, मकान, बाज़ार आदि बनाने के लिए इंसान पेड़ काटता चला गया, क्योंकि क्या हुआ, पॉपुलेशन बढ़ती है, जनसंख्या बढ़ती है, तो उसके लिए इन सब चीज़ों की ज़रूरत होती है। और इन सब चीज़ों की ज़रूरत को पूरा करने के लिए इंसान ने क्या किया, इंसान ने पेड़ों को काटना शुरू किया। और उन पेड़ों को काटने के बाद वहाँ पर कारखाने, फैक्ट्री, दुकानें, मकान बनाए गए ताकि लोग उनमें रह सके, उनसे अपना घर चला सकें। गाड़ियों और कारखानों की चिमनियों के धुएँ से पौधे मुरझा गए और फिर उन गाड़ियों, इतना ज़्यादा गाड़ियाँ हो गई हैं रोड पर कि उनसे बहुत पॉल्यूशन होता है, इससे भी पेड़ पौधे ख़त्म हो जाते हैं। कारखानों से भी इतना धुआँ निकलता है जिससे पेड़ पौधे मुरझा जाते हैं। इसी कारण आजकल गर्मी भी बढ़ती जा रही है और इसी वजह से गर्मी भी बहुत ज़्यादा पड़ने लगी है। यह तो सच है दादाजी, सूरज ने मानते हुए कहा। और उसको भी ये बात सही लगी कि दादाजी जो बता रहे हैं ना वो बिल्कुल सही बात है। पहले इतनी गर्मी नहीं पड़ती थी जितनी गर्मी अब पड़ती है। ओके बच्चों, आइए आगे बढ़ते हैं। शहर में तो इतना चलने पर ढेर सारा पसीना आ जाता है, बहुत गर्मी लगने लगती है, मगर यहाँ तो ठंडी ठंडी हवा लग रही है और पसीना भी नहीं आ रहा, सूरज बोला। सूरज ने कहा, दादाजी अगर हम शहर में इतना चलते हैं ना तो हमें बहुत गर्मी लगने लगती है और बहुत पसीना आने लगता है। यहाँ पर तो ठंडी ठंडी हवा लग रही है और बहुत अच्छा लग रहा है, पसीना भी नहीं आ रहा है। तो दादाजी क्या कहते हैं, क्योंकि आसपास पेड़ पौधे और पहाड़ हैं, नदी भी बह रही है, नदी का पानी भी हमें और पेड़ों को जीवन देता है। पहाड़ आंधियों और भारी बादलों को रोक लेते हैं। ये पहाड़ एक तरह से पहरेदारी करते हैं, दादाजी ने बताया। तो फिर उन्होंने समझाया, हाँ क्योंकि यहाँ पर आसपास पेड़ पौधे हैं और पहाड़ हैं और नदी भी बह रही है और नदी का पानी भी हमें और पेड़ों को जीवन देता है। देता है कि नहीं? बिल्कुल सही। और पहाड़ आंधियों और भारी बादलों को रोक लेते हैं क्योंकि वो उनके बीच में रास्ते में आ जाते हैं। ये पहाड़ एक तरह से हमारी पहरेदारी करते हैं। वाह, सूरज ने कहा, मैं अपने सब दोस्तों को बताऊंगा कि पौधे ना तोड़ें। मैं अपने घर के आसपास भी पेड़ पौधे लगाऊंगा। दादाजी ने शाबाशी देते हुए सूरज की पीठ थपथपाई। तो समझ में आया बच्चों आपको ये पाठ अच्छा लगा ना? हाँ, तो इसमें आपको ये बताया गया है कि पेड़ पौधे हमारे जीवन में कितना महत्व रखते हैं, उनकी कितनी ज़रूरत है। अगर पेड़ पौधे नहीं होंगे तो हम अपना जीवन अच्छे से नहीं जी पाएंगे और हमें बहुत सारी बीमारियां भी लग जाएंगी। तो आप सब भी प्रॉमिस कीजिए कि अपने घर के आसपास बहुत सारे पेड़ पौधे लगाएंगे और अपने दोस्तों को भी कहेंगे और बाकी सबको भी अधिक से अधिक पेड़ लगाने के लिए कहेंगे। तो आज का आपका होमवर्क यही है कि आप इस पाठ को बहुत अच्छे से पढ़ेंगे।
और ये जो दो लाइंस है ना, उच्चारण कीजिए और श्रुतलेख, इनके शब्द आप श्रुतलेख के लिए तैयार करेंगे। फिर मैं आपकी किसी भी दिन श्रुतलेख ले लूँगी। ठीक है बच्चों, नमस्ते, आपका दिन शुभ हो।